जो है वो है आपके वैद्युतिक त्रिभुज है। क्या है इसका? वैद्युतिक त्रिभुज है। इसका नाम क्या रखा हुआ है हमने? इसका नाम रखा हुआ है वैद्युतिक वैद्युतिक त्रिभुज। वैद्युतिक त्रिभुज इसका नाम रखा हुआ है, है ना। वैद्युतिक त्रिभुज बेसिकली आपके क्या है? आपके इलेक्ट्रिकल ट्रायंगल्स हैं, इलेक्ट्रिकल ट्रायंगल्स हैं, है ना। और इलेक्ट्रिकल ट्रायंगल्स में हम लोग इलेक्ट्रिकल ट्रायंगल्स में हम लोग आपके क्या है अलग अलग फॉर्मूला पढ़ने वाले हैं। बात समझ में आ गया, है ना। ये आपके पास क्या है? वैद्युतिक त्रिभुज, इंग्लिश में इसको बोलेंगे आपके इलेक्ट्रिकल ट्रायंगल्स। यहाँ पे मैं इंग्लिश में लिख रहा हूं इसको, ये आपके पास इलेक्ट्रिकल ट्रायंगल्स, इलेक्ट्रिकल ट्रायंगल्स, है ना। अब देखो इसके अंदर सबसे पहला जो अपन टॉपिक पढ़ने वाले हैं ना, वो पता है क्या है? आपके ओम के नियम का त्रिभुज की सहायता से सत्यापन, है ना। क्या पढ़ने वाले हैं? पहला पॉइंट जो हम पढ़ने वाले हैं वो पढ़ने वाले हैं ओम के नियम का आपके त्रिभुज की सहायता से सत्यापन। तो हेडिंग लगाओ फटाफट, ओम के नियम, ओम के नियम का त्रिभुज, त्रिभुज की सहायता, सहायता से सत्यापन, त्रिभुज की सहायता से सत्यापन। अच्छा देखो, मैं ओम का नियम नहीं पढ़ा रहा हूं, मैं ओम के नियम को त्रिभुज की सहायता से आपके प्रूव्ड कर रहा हूं, है ना। अब देखो ओम का नियम क्या होता है? ओम का नियम होता है कि किसी भी बंद वैद्युतिक परिपथ में, है ना, बंद वैद्युतिक परिपथ में प्रवाहित धारा जो होती है, है ना, वो आपके आ, किसकी होती है? अभी उस परिपथ में स्थित प्रतिरोध के सिरों पर उत्पन्न विभवांतर के सीधे समानुपाती होती है। अगर पोटेंशियल डिफरेंस ज्यादा होगा तो करंट कंडक्शन ज्यादा होगा, अगर पोटेंशियल डिफरेंस की वैल्यू कम होने वाली है या नहीं होने वाली है तो करंट आपके पास क्या है, कम फ्लो होगा या फिर नहीं फ्लो होगा, ये होता है, है ना। यदि भौतिक अवस्थाएं जैसे ताप, दाब इत्यादि को नियत रखा जाए, हम ओम का नियम नहीं पढ़ रहे हैं, ओम का नियम आपको जब किसी और जगह पढ़ाया जाएगा। आप देखना ये सारे के सारे हॉटपॉट सेशन साइकोलॉजिकल डिजाइन है। इन सेशन में ये ध्यान रखा गया है कि आपको चीजें स्थायी रूप से याद हो, इसीलिए चीजों को अलग अलग जगह पर आपसे परिचित करवाया जाता है, परिचय करवाया जाता है। आपने देखा होगा कहीं भी आप सिनेमा देखते हो तो एक पात्र, कभी भी पात्र ऐसे खड़े होकर नाम नहीं बताता कि नमस्कार मेरा नाम कटप्पा है, है ना, और मैं इस पिक्चर में पिक्चर में जो है आपके पास क्या है, इनके गुलाम की भूमिका निभा रहा हूं और चलो चलते, और फिर उसके बाद जो है वो अपना रोल प्ले कर रहा है। ऐसा करता है कभी, है ना। कट्टप्पा ने कभी अपना नाम नहीं बताया, कट्टप्पा ने कभी नहीं बताया कि वो कहां से आया, क्या आया, क्या कर रहा है, लेकिन पूरे सिनेमा के दौरान हर फ्रेम में कट्टप्पा को रखा गया, ठीक है ना, और आपका परिचय कट्टप्पा से हो गया अपने आप ही, ठीक है ना। अभी मैं बोलूं कि कट्टप्पा भूल जाओ, कैसे भूल जाए गुरुजी यार, है ना? कट्टप्पा कैसे भूल जाए, वो तो हर फ्रेम में आता है, कहीं ना कहीं खड़ा हुआ मिल जाएगा। आप देख लेना पूरी पिक्चर में कहीं ना कहीं किसी ना किसी के बगल में खड़ा हुआ मिलेगा वो आपको, है ना? तो आप कट्टप्पा नहीं भूल सकते। ठीक वैसे ही जब कोर्स में कोई टॉपिक आता है और उसको अलग अलग आपके पास सेशन में अलग अलग जगह पर रखा जाता है, तो फिर जब मैं आपसे कहता हूँ ना भूल जाओ, तो आप नहीं भूल सकते। बोला सर गुरुजी कैसे भूल जाए, हर जगह तो पढ़ता रहते आप। तो कोई भी चीज एकदम से नहीं आएगी और कोई भी चीज एकदम से नहीं जाएगी, कहीं ना कहीं कोई ना कोई आपके लिंक बनाता रहूंगा उसका मैं, है ना, ताकि चीजें आपको बार बार रिवाइज करवाई जाए। ध्यान रखना, आईटीआई के बच्चों से रिजल्ट लेना बड़ा टफ काम है। ये कोई डिप्लोमा के स्टूडेंट्स नहीं है, ना ही कोई बीटेक के स्टूडेंट है जो आपको फटाफट रिजल्ट दे देंगे। मुझे अच्छी तरीके से पता है, एक बच्चे पर मेहनत करनी पड़ती है तब जाकर रिजल्ट निकलता है। सिलेक्शन यूं थोड़ी आता है आप लोगों से, भाई आपने चार छह महीने की तैयारी करी और मैंने गारंटी दे दी और आपका सिलेक्शन आ गया, है ना। आपको लंबी मेहनत करनी पड़ेगी, मुझे भी लंबी मेहनत करनी पड़ेगी, एक कनेक्शन बना के रखना पड़ेगा, तब जाकर सिलेक्शन निकलता है आप लोगों से। कि आप लोग पता है क्या है, अगर आप लोग पढ़ने में बहुत होशियार होते ना तो आप इधर नहीं होते, है ना, अभी किसी आपके एनआईटी के कॉलेज में होते, समझ रहे हो बात को, है ना। तो आपके क्या है, कोई बढ़िया कॉलेज में होते, बढ़िया जगह पर होते, है ना। लेकिन अगर मान लो आपने टेंथ के बाद एक सर्टिफिकेट कोर्स किया और उसके बिहाफ पर आप जॉब ढूंढ रहे हो, तो इसका मतलब कहीं ना कहीं आप पढ़ने में थोड़े से कमजोर रहे होंगे, है ना। पढ़ने में कहीं ना कहीं थोड़े से कमजोर तो रहे होंगे, क्योंकि और सबसे बड़ी बात है पढ़ने की रुचि, उसका क्या करोगे? अगर आपकी पढ़ने की रुचि बहुत अच्छी होती ना, बहुत अच्छी, तो फिर आप बहुत अच्छा पढ़ रहे होते, ठीक है। आपकी रुचि भी तो कहीं ना कहीं बस फुल स्टॉप लगाने की है। तो फुल स्टॉप कैसे? सर्टिफिकेट कोर्स किया, फटाफट गवर्नमेंट जॉब लिया और जो है फुल स्टॉप, नहीं आगे पढ़ने का कोई मतलब ही नहीं आ रहा है। तो अब आप सोचो ऐसे बच्चे से रिजल्ट निकलवाना कितना खतरनाक है। इसीलिए आपके क्या है कोर्स इस तरीके का डिजाइन किया है कि भाई थोड़ा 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 चीजें आती रहे, बच्चे को लोड भी ना लगे, है ना, और वो आपके क्या है परेशान भी ना हो और हमारा काम भी हो जाए और लेवल भी हम वो मेंटेन करें जो होना चाहिए। तो अभी देखो ओम का नियम आपको क्लियर हो गया होगा। ओम का नियम क्या है बोलो? हाँ, अरे यार ऐसे क्या करते हो, ओम का नियम नहीं बता पा रहे हो। कोई भी बच्चा जो अभी मैंने ओम का नियम बताया बोलेगा। अभी देखो किसी भी बंद वैद्युतिक परिपथ में, अच्छा शब्द बंद क्यों इस्तेमाल कर रहा हूं मैं, मैं बंद इसलिए इस्तेमाल कर रहा हूं क्योंकि बंद नहीं करूंगा तो सर्किट चालू नहीं होगा, समझ रहे हो ना। करंट कहां फ्लो होता है? क्लोज सर्किट में। क्लोज सर्किट को हिंदी में क्या बोलते हैं? बंद परिपथ। इसलिए भाषा में आपके बंद सर्किट डाला गया है। तो किसी भी बंद परिपथ में प्रवाहित होने वाली धारा परिपथ में स्थित प्रतिरोध के सिरों पर उत्पन्न विभवांतर के सीधे समानुपाती होगी यदि भौतिक अवस्थाएं जैसे ताप, दाब इत्यादि को नियत रखा जाए। इसे ओम का नियम कहते हैं, ohm's law कहते हैं।
क्लियर है? ये आपके ओम का नियम है। और मैं आपसे बार बार कह रहा हूं कि इसे नहीं पढ़ा रहा हूं, है ना, इसे आप बस गौर से सुनो और सुनकर भूलने की कोशिश करो। बात समझ में आ रही है? सुनकर भूलने की कोशिश करो। अभी भूल जाओगे ना, क्या भूलना है कि किसी भी बंद सर्किट में, बंद परिपथ में प्रवाहित होने वाली धारा परिपथ में स्थित प्रतिरोध के सिरों पर उत्पन्न विभवांतर के सीधे समानुपाती होगी यदि भौतिक अवस्थाएं जैसे ताप, दाब इत्यादि को आपके नियत रखा जाए, कांस्टेंट रखा जाए। इसको ओम का नियम कहते हैं। यह है भूलने वाली बात। अच्छा, भूलने वाली बात और याद करने वाली बात में बहुत तगड़ा संबंध होता है, है ना। जैसे आप किसी बाबा जी के पास गए, बाबा जी से कहा कि बाबा जी यार मेरी ये समस्या चल रही है, ये समस्या चल रही है। बाबा जी ने कहा कि भाई साहब मैं तो बालाजी का भक्त हूँ, है ना, और मैं कुछ भी नहीं करता हूँ, ये बालाजी करते हैं जो भी करते हैं, ठीक है, ये भभूत ले जा, है ना, और ये जो है याद करके लगा लेना, तेरे जहां जहां दुखता है। कहाँ दुखता है? बोले तो भाई साहब पूरा ही बदन दुखता है मेरा, तो रात में तो ऐसे दुखता है ना कि क्या बताऊं। अच्छा ठीक है, तो कोई नहीं, रात के बारह बजे जब तेज दुखे, है ना, तो कांटा ना इधर हो ना इधर हो, है ना, और रात के बारह बजे उठना और आपके पास क्या है भभूत जो मैंने दे रहा हूं ना, इस भभूत को बताना मत किसी को भी, है ना, और ये आपके भभूत जो है पूरे शरीर पे लगा लेना और बालाजी का ध्यान करना। लेकिन ध्यान रखना, बालाजी का ध्यान मतलब बंदर का ध्यान, और बंदर पता है क्या, बिना पूंछ का होना चाहिए। बात समझ में आ गई? बंदर क्या होना चाहिए? बिना पूंछ का होना चाहिए। तू बालाजी का सब चीज का ध्यान रखना, नाक, कान, मुंह, बाल, पूरे शरीर सोचना, लेकिन बस सोचते समय आपके पूंछ नहीं आनी चाहिए। क्लियर? अब वो भाई साहब क्या करते हैं, उस भभूत को लगाना चालू करते हैं। अब बताओ बंदर जब आएगा तो पूंछ नहीं आएगी बंदर की? आएगी कि नहीं आएगी? बंदर की पूंछ आएगी ना। अच्छा एक बात बताओ, मैंने तो मना किया था ना, मैंने तो मना किया था ना कि पूंछ नहीं आनी चाहिए, फिर पूंछ क्यों आ रही है? मानव स्वभाव से। मानव स्वभाव क्या होता है कि जिस चीज के लिए मना किया जाता है वही चीज आप ज्यादा करते हो, उसी चीज को आप क्या है याद रखने की कोशिश करते हो। अभी मैंने कहा कि यार ये चीज आपने भूलनी है, तो पक्का आप भूलोगे नहीं, अब दिमाग उसको याद करेगा बार बार, है ना। This is the human nature. वरना एक बात बताओ, बंदर बोल देता पूंछ का ध्यान ही नहीं दिलाता आपको, तो पक्की बात है आप पूंछ के बारे में नहीं सोचते। और शायद जब तक मैंने पूंछ नहीं बोला था आप बंदर के बारे में सोच रहे थे, पूंछ के बारे में नहीं सोच रहे थे। लेकिन अब सबके दिमाग में आ रही है पूंछ, छोटी होगी, मोटी होगी, लंबी होगी, है ना, कैसी पूंछ होगी, काला बंदर होगा कि लाल बंदर होगा, क्योंकि काले बंदर की पूंछ बहुत तगड़ी होती है, लाल बंदर की पूंछ छोटी होती है, है ना, तो पूंछ कैसी होगी। अब बंदर के बारे में कोई ख्याल नहीं आ रहा है, सिर्फ और सिर्फ पूंछ के बारे में ख्याल आ रहा है। अभी आप देखना ये वो बंदर है, ठीक है, और वो जो मैंने बताया है रूल वो पूंछ है, वो वो याद नहीं रखनी है आपको, ना, वो भूलनी है आपको। चलो अभी मैं बात करता हूँ ट्रायंगल की, तो यहाँ मुझे जगह कम पड़ेगी, है ना, और तो मैं एक नया फ्रेश पेज ले लेता हूँ, जगह ज्यादा चाहिए मेरे को।
हाँ, तो अभी आप देखना, मैंने ओम का नियम आपको बता दिया। ओम का नियम आपने याद नहीं रखना है, आपने याद रखना है ये इस ट्रायंगल से मिलने वाले सारे के सारे फॉर्मूला। सेशन नंबर दो मैंने सूत्रों के लिए डिजाइन किया है। तो यहां पर आप देखो, ये रहा वो ट्रायंगल, पहला ट्रायंगल आपके पास है ये, ठीक है। ये आपके पास क्या दूसरा ट्रायंगल है, ये दूसरा ट्रायंगल है, और ये आपके पास क्या है, तीसरा ट्रायंगल है। ये आपके पास क्या है, तीसरा ट्रायंगल। अब मैं क्या कर रहा हूं, इन ट्रायंगल्स के बीच में एक टी फंसा रहा है ना। यहां पे मैंने क्या कर दिया, इस तरीके से एक कैपिटल टी फंसाया। अच्छा, कैपिटल टी फंसाते से ही इस झोपड़ी के तीन हिस्से हो गए, मतलब तीन घर हो गए। हर घर में एक आपके वैद्युतिक राशि को रखेंगे, ठीक है, हर घर में एक वैद्युतिक राशि को रखेंगे, है ना। अब आप देखना, एक तो आपके पास है वी, ओम के नियम से क्या क्या आया था, एक तो वी आया था, एक आई आया था, और एक आपके पास क्या आया था, आर आया था। वी आई आर आया था, बचपन में आया था जब आपको पढ़ाया जा रहा था कॉलेज के टाइम पे, आया था कि नहीं आया था? बोले हाँ साहब आया था। तो आप बताओ, मैं इनमें से आपके पास किसको ऊपर रखूं, कहां कहां क्या रखूं? तो देखना, एक नॉर्मल सा नियम है कि आप जीवन में भी लगाना, जो उत्तम लोग हैं ना उन्हें हमेशा उत्तम स्थान देना। समझ रहे हो बात को? जो उत्तम है उन्हें हमेशा उत्तम स्थान देना, ठीक है ना। कभी कोई समस्या, कभी कोई प्रॉब्लम नहीं आने। अब आप देखना, यहां पर सबसे उत्तम कौन है? आपको पता है ना, ये पापा है, है ना, और ये मम्मी है। क्लियर? तो अभी आपके पास क्या है, पापा को उत्तम स्थान मिलना चाहिए नहीं मिलना चाहिए? मिलना चाहिए ना, हाँ, पापा को उत्तम स्थान मिलना चाहिए। अभी आपके पापा को उत्तम स्थान नहीं दिया और मम्मी को उत्तम स्थान दे देना, गड़बड़ हो जाएगी। नहीं होगी क्या? गड़बड़ हो जाएगी, है ना। अब ऐसा आपके पास क्या है, सबसे पहले आपके वी और ये आपके पास सबसे उत्तम स्थान। आप खुद सोचो ना यार, मैं आपके कमरे पर आता हूँ तो आप मुझे कमरे पे कहाँ बिठाओगे? उस कमरे पे जो सबसे बढ़िया जगह होगी ना, वहां बिठाने की कोशिश करो। अगर आपके पास कोई बेड है तो आप फटाफट बेड से हट जाओगे, उस बेड को थोड़ा साफ कर दोगे, गुरुजी यहाँ बैठो। अगर आप बेड नहीं है, नॉर्मल जमीन पे बिस्तर लगा रखा है, तो फिर आप क्या करोगे, वो बिस्तर और अपना सबसे बढ़िया वाला चादर बिछाकर बोले गुरुजी यहाँ बैठो आप, है ना। अगर बिस्तर भी नहीं है, आपके पास कोई पटला है, तो पटले पे बोलो गुरुजी इस पटले बैठो आप, मैं तो नीचे बैठ जाऊंगा, आप तो पटले बैठो। तो आपने देखो हर रेस्पेक्ट में ऊपर रखी ना चीज को, है ना। तो उससे क्या होगा, उससे बहुत बढ़िया आएगा भाव, क्या आएगा मेरे में, नहीं यार बच्चा सम्मान करता है यार, बड़ों का आदर करता है, इसको पता है क्या करना है नहीं क्या करना। और अगर आपने ऐसा नहीं किया तो, है ना, संकट में आ जाओगे ना। ध्यान रखना, ये चीज हमेशा गिठान बांध के रखना। कई बार जब भी आप कहीं पर भी हो, इस बात को हमेशा फॉलो करना, तो आप कभी भी बीट नहीं होने वाले। अभी आप देखना वी सबसे ऊपर करना है, तो वी मैंने सबसे ऊपर कर दिया, ये रहा आपके पास वी। अब जमा दो जो छोटे वाले हैं, ये आपके पास आई, ये आपके आर, ये आपके पास आई और ये आपके आर, ये आपके पास आई और ये आपके पास आर। ठीक है, चलो ये पहला काम तो आपके पास हो गया। इन सारी की सारी चीजों को हमने लाके आपके क्या है एक जगह पे रख दिया और ये डन है आपका।
चलो अब देखना हम करने क्या वाले हैं। हम करने वाले हैं कि एक को छायांकित करेंगे। तो जैसे कि मान लो मैं इसको छायांकित कर रहा हूं, मैं इसको छायांकित किया, ये मैंने इसको छायांकित किया। जब मैं इसको छायांकित करूंगा ना तो आपके पास क्या है, इनको लिखेंगे इसके इक्वल। तो अब देखना जब मैं इसको छायांकित कर रहा हूँ, कोई चीज ऐसे होगी ना तो मैं गुणा करूंगा, कोई चीज जब ऐसे होगी तो मैं बट्टा में लिखने वाला, है ना। तो अभी आप देखना पहला फॉर्मूला क्या हो जाएगा, V, V बराबर आपके I R. ये ओम के नियम का पहला फॉर्मूला है, है ना। ये आपके पास क्या है, ओम के नियम का पहला फॉर्मूला है V बराबर I R, clear. और इसको मैंने क्या कर लिया, बॉक्स में बंद कर दिया। तो मैंने क्या कर दिया, आपके इसे बॉक्स में बंद कर दिया, V is equal to I R. Ohm के नियम का पहला सूत्र हाजिर है, है ना। इससे हम क्या करेंगे, किसी भी रजिस्टर के सिरों पर वोल्टेज ड्रॉप कैलकुलेट करने में काम में लेंगे, है ना। अभी देखो मैं वापस क्या करने वाला हूं, मैं वापस यहां पर आपके आई को हाइड करने वाला हूं। ये मैंने आई को हाइड कर दिया, ठीक है, आई को मैंने हाइड कर दिया। तो जैसे ही मैं आई को ऐसे छुपाऊंगा, आप बताओ वी और आर बटा में आ गए ना, तभी आपके पास वी बटा क्या हो जाएगा, आर। तो यहां से आई बराबर जो है, आई बराबर आपके पास क्या होगा, आई बराबर आपके वी बटा आर। ये आपके पास सेकंड फॉर्मूला आ गया। ये क्या हो गया आपका सेकंड फॉर्मूला है, ये रहा आपका सेकंड नंबर का फॉर्मूला। क्लियर कि अगर आपको सर्किट करंट कैलकुलेट करना है तो क्या करोगे, V बटा आर इस्तेमाल करोगे, है ना। इसके बाद देखना हम आर को हाइड कर रहे हैं, तो मैं यहां से वापस आर हाइड कर रहा हूं। तो देखो मैंने रेजिस्टेंस जो है वहां पर हैच किया, रेजिस्टेंस को मैंने आपके पास क्या है इस तरीके से हैच किया। तो जैसे ही रेजिस्टेंस को हैच करूंगा, आर का फॉर्मूला क्या होगा, V बटा आई। आर का फॉर्मूला क्या होगा, V बटा आई, ठीक है। तो यहां से आपका मान जो आएगा वो आएगा I बराबर V बटा आपके क्या है आर, आर आएगा, है ना। तो I बराबर क्या हुआ, अच्छा आर का लिख रहे हो क्या, तो यहां पर आपके पास क्या है, आर बराबर, आर बराबर आपके पास क्या है, V बटा आई। आर के लिए लिख रहे हैं अपन फॉर्मूला, है ना, ये आपके पास आएगा। बात समझ में आ गई यहां तक, वेरी गुड। तो यहाँ पे तीन सूत्र आपके झोली में आ चुके हैं इस वक्त। अब दो सूत्रों की धीरे धीरे बाढ़ होनी चालू हो जाएगी, है ना, थोड़ा संभल के रहना, ये जरूरी है, यही सिलेक्शन करवाएंगे आपका, ठीक है। तो अभी आप देखो, एक आपके पास क्या क्या V is equal to I R, दूसरा क्या है I is equal to V बटा आर, और तीसरा आया आर बराबर वी बटा आई, है ना। ये तीन सूत्र आपके पास आ चुके हैं। अच्छा ये बताओ, इन सूत्रों को गौर से देखो, है ना। अब देखो यहाँ पर V ऊपर की तरफ आ रहा है, देखो इस फॉर्मूला में V ऊपर की तरफ आ रहा है, मतलब ये सूत्र भी पता है क्या है, मेरे छोटे से नियम की अनुपालना कर रहे हैं, ये भी उस नियम को नहीं तोड़ रहे। तब बताओ ये जो सूत्र है ये उस नियम को नहीं तोड़ रहे, तो फिर आप क्यों तोड़ोगे, ठीक है। इसका मतलब जब भी क्वेश्चन आप सॉल्व करते हो वोल्टेज आपको देखने को मिलता है, तो वोल्टेज को कहाँ रखोगे, ऊपर, कहाँ रखोगे, ऊपर, क्लियर। तो यहाँ पर एक तो V बराबर I R, I बराबर V बटा R और R बराबर आपके V बटा I। कई बार क्या होता है कि बच्चा, वो बच्चा जो बिल्कुल भी तो पढ़ ही नहीं रहा है कॉलेज के अंदर, और पहली बात तो क्या यहाँ बच्चा आ भी ऐसा रहा है, कॉलेज के टाइम नहीं पढ़ा है ना, फिर सीधे यहाँ आके बैठ गया, तो ये भी नहीं पता कि क्या अच्छा है और क्या बुरा है, एग्जाम में क्या आएगा और क्या नहीं आएगा, किस तरीके से आएगा और किस तरीके से नहीं आएगा, लेवल एग्जाम में क्या रहेगा, है ना। बस बैठा हुआ है यहाँ पे क्लास के अंदर, हाँ पढ़ा दो गुरुजी। और जब आपके समय होगा, जब मैच्योर होगा ना आपके दो ढाई तीन साल बाद परफेक्ट मैच्योर होगा, तब उसको समझ में आएगा अरे यार पहले ढंग से पढ़ा होते तो शायद अभी तक तो रिजल्ट निकल कर आया था, माथा फोड़ी करने की जरूरत नहीं। इसलिए शुरुआत से पढ़ना जरूरी है, है ना। और आपके ब्रांच जो है उसको सम्मान देना बहुत जरूरी है, ब्रांच में आपकी डेप्थ नॉलेज होनी बहुत जरूरी है, अदरवाइज सही बता रहा हूँ ये उड़ा देंगे आपको, धीरे भाई धीरे धीरे आपके लेवल बढ़ाते जा रही है, है ना, आपके इलेक्ट्रिकल का लेवल बढ़ाते जा रहे हैं। मतलब ऐसा नहीं है पहले जैसी बात इलेक्ट्रिकल के अंदर कोई भी नॉर्मल क्वेश्चन दे देगा आपको, हाँ बीच बीच में ऐसे बिल्कुल प्रश्न डालता है नुकीले नुकीले, बिल्कुल अर्जुन के तीखे बाणों की तरह लगता है ना, तब बता रहे यार ये क्या दिया, ये क्या दिया, ये भी देता है क्या, अच्छा इस तरीके से क्वेश्चन। तो अभी आप देखना यहाँ से मैं स्टेटमेंट दूंगा आपके पास, यहाँ पर आपके पास स्टेटमेंट, यहाँ पर भी एक स्टेटमेंट और यहाँ पर भी स्टेटमेंट। एक तो आपसे पूछ सकता है सूत्र, तो सूत्र तो ये आपके पास आ गए तीन सूत्र, एक स्टेटमेंट पूछ सकता है। तो स्टेटमेंट देखो, सबसे पहले हम बात करेंगे पहला स्टेटमेंट यहां से। अब बताओ धारा वोल्टता के सीधे समानुपाती होती कि नहीं होती? होती है, है ना। यहां बोलेगा निम्न में से कौन सा कथन सत्य है, तो मैं चार कथन दे रहा हूं, चार कथन में से सही कथन आपको चुनना है। तो चार कथनों में से सही कथन अगर आपको चुनना है तो आपको सही स्टेटमेंट क्या क्या होंगे अकॉर्डिंग टू ohm's law, ये आपको पता होना बहुत जरूरी है। तो पहला कि किसी भी बंद परिपथ में प्रवाहित होने वाली धारा आपके क्या है, वोल्टता के क्या होती है, सीधे समानुपाती होती है। अच्छा, क्या वोल्टेज धारा के सीधे समानुपाती होगा? हो सकता है कि नहीं हो सकता है? अच्छा, इस चीज को ऐसे याद रखना, पापा मम्मी के समानुपाती है मम्मी पापा के? बोलिए।
मम्मी पापा के समानुपाती है। आप देखना पुरुष प्रधान समाज है हमारा, है ना, और ऐसे नहीं आज महिलाएं बहुत आगे है, पुरुषों से तो बहुत आगे है, लेकिन फिर भी एक देखना, नॉर्मल बात करता हूँ कि मम्मी कहीं ना कहीं पापा से रिलेट करती है, है ना, ठीक है। तो आ, अगर हम बात करते हैं जैसे कि मान लो कोई भी महिला है ना, वो आपके पास क्या होगी, ब्रदर पे रिलेट कर सकती है, है ना, अपने पुत्र पे रिलेट, पुत्र पे आपके निर्भर हो सकती है। तो मतलब आपके पास क्या कहीं ना कहीं किसी ना किसी चीज पर निर्भर है, है ना। वहीं रेस्पेक्ट में अगर मान लो पुरुषों की देखी जाए तो उन्हें आत्मनिर्भर दिखाया जाता है, जबकि ऐसा नहीं है, वास्तविकता में तो वो विपरीत है बिल्कुल। मैं सही बता रहा हूँ, एक बहुत तगड़ा मिथ जो आपको समझ में आना चाहिए, महिलाओं को पता ही नहीं है ये बात, है ना, कि पुरुष उनके बिना अधूरे हैं, है ना, उनके बिना पुरुषों का काम नहीं हो सकता। जबकि महिलाओं के दिमाग में क्या है, उल्टा है जैसे इसका, उनको इस चीज के बारे में पता नहीं है, है ना, वो इस चीज का उल्टा समझती है। जबकि सही बता रहा हूं कि अगर महिलाएं नहीं होती तो पुरुष अभी भी आदि मानव ही होता। सही बता रहा हूं, अभी भी तुम जंगल में घूम रहे होते भाला लेके, इधर उधर किसी के हाथी के जोर जोर से मार रहे होते हैं, है ना, भाले, हाँ कोई मतलब नहीं आ रहा, है ना, इधर से उधर, इधर से उधर। अभी देखो कुंवारे लड़के जो होते हैं क्या होते हैं, आदि मानव की तरह होते हैं, है ना। और भाई साहब वो जींस पे जींस छांस के घूम रहा है, एक शौक सात दिन तक लेके घूम रहा है, दोस्त ने बुलाया तो दोस्त की शादी में पंद्रह दिन तक कूद रहा है, समझ रहे हो बात को। रात के दस ग्यारह बजे दोस्त आया शहर में, आजा बाहर निकल जा, हाँ ठीक है अभी आ रहा हूँ। वो भाई साहब घर बाहर, घर वालों को पता ही नहीं है, खाना मिल गया तो खा लेगा, है ना, नहीं मिला तो कोई दिक्कत ही नहीं है। लेकिन शादीशुदा आदमी समय पे खाना खाएगा, समय पे उठेगा, समय पे सोएगा, और वो सब काम कौन करवाता है, संगनी, है ना, वे सब। तो अब बताओ आदि मानव को इंसान बनाया कि नहीं बनाया? बस यही कहना चाह रहा हूँ। जबकि गलत है, महिलाओं को ऐसा लगता है कि वे पुरुषों पर निर्भर है, जबकि ऐसा नहीं है, पुरुष महिलाओं पर निर्भर। अभी फिर उसके बाद देखो दस बारह साल आपके महिलाओं के साथ रहने के बाद आप जरा सा महिला को वहां से हटाओ, वापस वो आदि मानव बन जाता है, पता ही नहीं चलता, है ना। कमरा वमरा, कौन सा कमरा, कहीं भी सो जाऊंगा मैं तो, है ना, इस तरीके से। तो अभी आप देखना, यहां मैं कह रहा हूं कि भाई ऐसा अपना समाज जो पुरुष प्रधान समाज है ना, उसने इस तरीके की आइडियोलॉजी और इस तरीके का थॉट प्रोसेस उनके दिमाग में भर दिया है कि उनको ऐसा लगता है, जबकि वो गलत है। अभी मैंने प्रूफ करके दिखाया कि वो गलत है। तो अभी आप देखना यहाँ पर आपके V जो है वो आपके I के समानुपाती नहीं होगा, I जो है V के समानुपाती होगी। बात समझ में आ गया, है ना। तो आप देखो धारा, धारा उल्टता के, उल्टता के सीधे, धारा वोल्टता के सीधे समानुपाती, समानुपाती होती है।
धारा वोल्टता के सीधे समानुपाती होती है। बात समझ में आ गई ना? पहला स्टेटमेंट दे दिया मैंने आपको, चार कथन आएंगे, उसमें से एक कथन सही होगा, मैं सारे सही कथन यहां लिख रहा हूं। अच्छा देखो, ये धारा जो है वो प्रतिरोध के विलोमानुपाती होती है। आप देखो, अगर रेजिस्टेंस का वैल्यू ज्यादा है ना तो आपके करंट का फ्लो उस पर्टिकुलर ब्रांच में कम होगा। अगर रेजिस्टेंस का आपके वैल्यू कम है तो करंट का फ्लो उस ब्रांच से ज्यादा होगा, है ना। अच्छा देखो, एक बात और समझना, ये ऐसे होता है ना तो इसको विलोम संबंध, ऐसा होता है ना तो इसको सीधा संबंध, मैथमेटिक्स के अंदर आप लोगों को पढ़ाया गया होगा। तो अगर मैं इस सूत्र को भी गौर से देख रहा हूं तो भी संबंध मैं खुद बोल सकता हूं। धारा वोल्टता के सीधे समानुपाती है, ये उल्टे में आ रहा है तो धारा प्रतिरोध के विलोमानुपाती है। तो दूसरा सही कथन क्या है कि धारा प्रतिरोध के विलोमानुपाती होती है। तो ये आपके पास क्या हो जाएगा, धारा प्रतिरोध, प्रतिरोध के विलोमानुपाती, विलोमानुपाती, विलोमानुपाती होती, होती है। धारा प्रतिरोध के विलोमानुपाती होती है। ये सेकंड स्टेटमेंट आपके है, राइट स्टेटमेंट, है ना। अच्छा देखो, यहां पर हम बात करते हैं वी और आई का अनुपात हमेशा एक नियत मान होता है जिसे चालक तार का प्रतिरोध कहते हैं। आप जैसे उदाहरण के तौर पर मैं ये रेजिस्टेंस यूज कर रहा हूं, तो ड्यूरिंग द ऑपरेशन इस रेजिस्टेंस का वैल्यू चेंज नहीं होगा। मान लो मैंने किसी सर्किट में इसको एम्प्लॉय कर दिया, किसी सर्किट में इसको लगा दिया, तो आपके उसमें अगर कोई अरेंजमेंट नहीं करे हैं मैंने रेजिस्टेंस को चेंज करने के, है ना, तो ये फिक्स रहने वाला है कि नहीं रहने वाला है। तो ध्यान रखना, अलग अलग वोल्टेज और अलग अलग करंट लेवल के लिए जब भी आप वी और आई का रेशो निकालोगे तो वो एक निश्चित मान आएगा, और वो निश्चित मान उस परिपथ में प्रयोग किए गए प्रतिरोध के बराबर होगा। तो इसका मतलब आर क्या होगी उस पर्टिकुलर सर्किट के लिए, कांस्टेंट। आर क्या होगी उस पर्टिकुलर सर्किट के लिए, कांस्टेंट। तो मैं क्या बोल सकता हूं यहाँ पे, पीछे जो बच्चे बैठे हुए समझ में आ रहा है? हाँ, थोड़ा थोड़ा तकलीफ होगी शुरू शुरू में, है ना, लेकिन अगर ये तकलीफ झेल ली ना तुमने मेरी, तो फिर आगे आनंद ही आनंद है। सिलेक्शन वलेक्शन चाहिए कि नहीं चाहिए? तो कठोर तपस्या करने के लिए तैयार हो? हाँ, ऐसा मत करना यार, शुरू में मैं आपको मजे दिलवा दूंगा, कोई मतलब नहीं आ रहा उस मजे का, है ना। आपको तो सिलेक्शन चाहिए, और सिलेक्शन जो है वो अच्छे क्वेश्चन से, अच्छे कंटेंट से निकल कर आने वाला है, है ना, मजे वजे से नहीं आने वाला है। मजे वजे बाद में कर लेना जब अकाउंट में सैलरी आ जाएगी। अभी बिना अकाउंट में आपके पास क्या पैसे, आप मजे भी लेते हो तो काहे के मजे यार, झूठे मजे हैं वो। नहीं, अभी सावन का मौसम चल रहा है, बढ़िया, है ना, और आपको कहीं पार्टी वार्टी पे जाना है, नहीं जाना है, और आप क्या कर रहे हो भाई, पांच पांच सौ रुपए इकट्ठे कर रहे हो, काहे के मजे हैं यार इस पार्टी में। मजा तो तब हो कि निकालो गाड़ी, है ना, और गाड़ी में किधर जा रही हो पता नहीं है।
चलने दे। मेरे एक मित्र से मैंने पूछा चले कहाँ, बोले चलने दे, है ना, ठीक है चलने दे, ठीक है, और गाड़ी चलने दो। मैंने यार फालतू में अपन तेल बांट रहे हैं। बोले क्या तेल बांटने की टेंशन कर रहा है, जब जेब में कुछ नहीं थी तभी अपन ने टेंशन नहीं करी, अब क्या टेंशन करेंगे, बस तू चलने दे। आप समझ रहे हो, ये है मजे, तो कोई टेंशन नहीं है, है ना। गाड़ी में होगा जिधर पेट्रोल भरवाएंगे डलवाएंगे, है ना, बस तू गाड़ी चलने दे, रोकना मत। इधर कुछ खाने पीने की बढ़िया देखी रोक दे, है ना, ये बढ़िया दिख रही है, खाएंगे पिएंगे ऐश करेंगे, है ना। तो ये चीज होती है। आर्थिक स्वतंत्रता बहुत जरूरी है, फाइनेंशियल फ्रीडम बहुत जरूरी है, है ना। तो जब फाइनेंशियल फ्रीडम मिल जाएगी, जॉब लग जाएगा, तब आप मजे कर लेंगे यार, अभी तो क्या मजे करना, है ना। वो चीज आप ध्यान रखना विशेष रूप से। अभी आप देखो, मैं सेकंड स्टेटमेंट आपको थर्ड स्टेटमेंट दे रहा हूं कि वोल्टता और धारा का अनुपात जो है एक नियत राशि प्राप्त होती है जिसे चालक तार का प्रतिरोध कहते हैं। तो हम कहेंगे V व I का अनुपात, V और I का अनुपात एक नियत राशि है ना, एक नियत, नियत आपके पास क्या है, राशि प्राप्त होती है, होती है जिसे प्रतिरोध कहते हैं, प्रतिरोध कहते हैं, कहते हैं। ये आपके पास क्या है, थर्ड स्टेटमेंट है जो आपने ध्यान रखना है। तो पहला सही कथन क्या है कि धारा वोल्टता के सीधे समानुपाती होती है। दूसरा सही कथन क्या है कि धारा प्रतिरोध के विलोमानुपाती होती है। तीसरा जो कथन है सही स्टेटमेंट वो क्या है कि V और I का अनुपात एक नियत राशि प्राप्त होती है। अच्छा, पीले की पीछे की लाइन मैंने ऐसे लिखी है आप लोगों को समझने के हिसाब से, स्टेटमेंट में ये लाइन नहीं मिलेगी, है ना। तो यह क्या है, V और I का अनुपात नियत राशि प्राप्त होती है। यस, नियत राशि प्राप्त होती है, फिक्स वैल्यू प्राप्त होती है, और उस फिक्स वैल्यू को क्या कहते हैं, रेजिस्टेंस। अच्छा, यहां से और भी बहुत बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन बनते इस जगह से। आप देखो, सबसे पहले आपसे पूछ सकता है इसकी यूनिट क्या होती है, V की यूनिट क्या होती है, है ना, पूछ सकता है ना V की यूनिट, अगर आपने V ले लिया है तो। ये बेसिकली आपके पास जो है इसे हम कहेंगे वोल्टता, इसे हम क्या बोलेंगे आपके पास, वोल्टता। अच्छा, ये हमारी जो है ये है हमारी धारा, है ना, और ये जो है ये आपके पास है प्रतिरोध, ये आपके पास क्या है, प्रतिरोध, ठीक है। अभी आप देखना, ये है वोल्टता जिसको कि हम बोलते हैं वोल्टेज, वोल्टेज। ये है धारा जिसको कि हम क्या कहते हैं, सर्किट की करंट, ठीक ना। और ये आपके पास क्या है, प्रतिरोध, जिसे हम कहते हैं सर्किट का रेजिस्टेंस। I hope आपको चीजें समझ में आ गई होगी, मैं आपको परिचय करवा रहा हूं इनसे, है ना। तो अभी परिचय समझ में आ गया, वेरी गुड। आपको पता है ये जो वोल्टेज है ना, इस वोल्टेज को नापते हैं हम किसमें, वोल्ट में।
तो नापते हैं किसमें, वोल्ट में। वोल्ट को वी से रिप्रेजेंट करते हैं, वोल्ट को वी से रिप्रेजेंट करते हैं। लेकिन बात चीजें उतनी सही नहीं होगी जितनी आप सोच रहे हो, है ना। मतलब आएगा और आपसे एक क्वेश्चन पूछेगा कि बताइए आपके क्या है, वोल्टेज को किसमें नापते हैं, और आप खटाक से बोल दोगे आपके क्या है, वोल्ट में नापते हैं, और फिर आपको क्या है सफेद घोड़े पे सवार कर दिया जाएगा, है ना, आपकी नौकरी लग जाएगी। ऐसा नहीं होने वाला। इतना आसान क्वेश्चन सारे सरल कर देंगे, सब लोग लगा देंगे इस पर टिक, और जब सब लोग टिक लगा देंगे तो फिर सबको ही घोड़ा दो, सबको तो नहीं मिलने वाला, और तो कुछ सेलेक्टेड लोगों को ही मिलने वाला है, है ना। तो एक आपके पास यूनिट ये आने वाली है जिसको कि हम बोलेंगे आपके पास क्या है, वोल्ट, है ना। या अगर ये नहीं मिलेगी तो फिर क्या मिलेगी, अगर वोल्ट नहीं मिला तो फिर आपको क्या मिलेगा, यहां से मिलेगा, आपको पता है Q is equal, W is equal to Q into V होता है, एक फॉर्मूला होता है W is equal to Q into V। मतलब किसी भी क्लोज सर्किट में जो वर्क, जो आपके पास क्या है, वर्क डन होता है, वो आवेश और वोल्टता के गुणनफल के समानुपाती होता है या गुणनफल के बराबर होता है, है ना। तो वहां से अगर मैं V का वैल्यू निकालूं तो इधर देखो V का वैल्यू पीछे निकालते हैं, आप पीछे थोड़ी जगह पड़ी हुई थी, यहाँ देखना आपके पास क्या है, किसी भी वैद्युतिक परिपथ में किया गया कार्य जो होता है W बराबर Q into V होता है। यहां से अगर मैं V calculate करना चाहूंगा ना तो V बराबर W बटा आपके पास क्या है, Q हो जाएगा। W आपके वर्क डन है, ये क्या है, कृतकार्य है, कृतकार्य है। और इन भाई साहब को जानते हो, ये क्या है आपके पास, आवेश है, ये क्या है, आवेश है। तो इसकी यूनिट जो हो जाएगी वो क्या हो जाएगी, जूल बटा आपके कुलाम, जूल बटा कुलाम। इसका मतलब देखो, मैं एक वोल्ट, इस वोल्ट को, इस वोल्ट को मैं किससे रिप्रेजेंट कर सकता हूं, जूल बटा कुलाम से, है ना। अच्छा, जिस बच्चे को आता है ना उस बच्चे को आता है, जिस बच्चे को नहीं आता ना उसको नहीं आता, है ना। तो अभी आप बताओ, यहां पर इस जगह पर मैं एक चीज और लिख दूं, ये आपके पास ये रही, क्या ये क्या हो गया आपके पास, जूल बटा कुलाम, जूल बटा कुलाम। यहां तक क्लियर है। अच्छा, ये यूनिट भी आ गई ना तो मजे हैं, लेकिन अगर ये यूनिट भी नहीं आई ना तो फिर गड़बड़ हो जाएगी, है ना। आपको एक यूनिट और ध्यान रखनी पड़ेगी इसकी। आप बताओ कि यहां से हम Q की बात करते हैं, किसी संधारित्र में संग्रहित आवेश, है ना, Q is equal to क्या होता है, CV होता है। ये आपके काम की चीज यहाँ पड़ी हुई है। तो V जो है वो आपके पास Q बटा C होगा कि नहीं होगा? आप बोलोगे यस सर होगा। और अगर ऐसा होगा तो आप बताओ Q जो है वो तो है आवेश, आवेश है। और ये आपके पास क्या है? धारिता। तो आवेश की यूनिट आपके पास क्या है? कुलाम, कुलाम। और धारिता जो है वो आप नाप रहे हो फेराड में। धारिता काय में नाप रहे हो? फेराड में। तो कुलाम बटा फेराड एक यूनिट हुई कि नहीं हुई इसकी, है ना? वेरी गुड। तो अगर ऑप्शन में ये आ जाती है ना तो बस तैयार बैठे रहना हिट करने के लिए। ये आपके पास क्या हो जाएगी? कुलाम, कुलाम बटा फेराड, कुलाम बटा फेराड, है ना। तो या तो आपको वोल्ट मिलने वाला है या फिर जूल आपके पास क्या है, प्रति कुलाम मिलने वाला है, या कुलाम बटा फेराड मिलने वाला है, है ना। और अक्सर आते रहते हैं ये क्वेश्चन, मतलब नए प्रश्न नहीं है, अक्सर आते रहते हैं। अच्छा, प्रतिरोध जो है इसकी यूनिट तो आपके पास क्या है? ओम, ओम, ये रहा आपके पास ओम, क्लियर। ये धारा है आपके, और धारा की यूनिट हम क्या बोलने वाले हैं? तो बोलने वाले हैं एम्पियर, तो बोलने वाले एम्पियर। एम्पियर को आपके ए से रिप्रेजेंट करेंगे। आपको पता है ये मूल इकाइयों में सम्मिलित है, है ना। तो अगर मैं बोलूं निम्न में से कौन सी मूल इकाई है और चार यूनिट इलेक्ट्रिकल की डाल दूं तो आप एम्पियर की तरफ चले जाओगे कि ampere is a fundamental unit. सात यूनिटों में स्थान मिला है इसको, चलो जैसे ऑस्कर के लिए गई है, है ना, और अवार्ड लेकर आई है, है ना, ऐसी ही है। तो अगर मान लो मैं आपको चार ऑप्शन में चार इलेक्ट्रिकल की यूनिट डालता हूँ, बड़ी मोटी मोटी तगड़ी तगड़ी यूनिट, और उसमें आपके एम्पियर भी पड़ा हुआ है, तो वो फंडामेंटल यूनिट में आएगी। अभी आप देखना, या तो ये आएगा या फिर आएगा कुलाम प्रति सेकंड, है ना, या फिर आएगा आपके पास क्या, बायोट, या फिर आपके पास क्या आएगा, बायोट। बात समझ में आ रही है? चलो वेरी गुड। अभी आपके यूनिट्स वगैरह पे भी मैंने बात कर ली, तो देखो आपके प्रतीकों पे बात कर ली, इनसे आपका डायरेक्ट परिचय करवा दिया, यूनिट क्या आएगी उस पर बात कर दिया। अभी हम इनको मेजर किससे करेंगे, इंस्ट्रूमेंट के ऊपर भी हमारी बात होनी बहुत जरूरी है ना। तो अभी आप देखो, जब आप वोल्ट किसी भी रेजिस्टेंस के अक्रॉस जब आप वोल्टेज मेजर करना चाहोगे ना, तो आपको लगाना पड़ेगा वोल्ट मीटर। क्या लगाना पड़ेगा? वोल्ट मीटर लगाना पड़ेगा। और ये वोल्ट मीटर जो है वो समानांतर क्रम में लगेगा। कौन से क्रम में लगेगा? समानांतर क्रम में लगेगा, है ना। तो किसी भी प्रतिरोध के सिरों पर वोल्टेज ज्ञात करने के लिए आपको वोल्ट मीटर का प्रयोग करना पड़ेगा। और वोल्ट मीटर को सर्किट में कैसे जोड़ोगे? अक्रॉस समानांतर क्रम में। अच्छा देखो, यहाँ पर हम बात करते हैं प्रतिरोध। अगर आपको प्रतिरोध का मापन करना है तो आपको क्या लगाना पड़ेगा? ओम मीटर। क्या लगाना पड़ेगा? ओम मीटर। और ओम मीटर पर सीरीज पैरेलल पर बात नहीं करेगा, है ना। ओम मीटर पर सीरीज पैरेलल पे बात नहीं करेगा। अब सवाल उठता है गुरुजी क्यों नहीं करेगा, कारण क्या रहा, है ना। तो इसलिए बात नहीं करेगा क्योंकि यहाँ पर आपके पास इसकी कंस्ट्रक्शन की बात करूं तो यहाँ पर दो कॉइल आएगी, एक कॉइल सीरीज में होगी और एक कॉइल पैरेलल में। तो बताओ क्या करूं, है ना। इसलिए ज्यादातर इंस्ट्रूमेंट में अमीटर और आपके पास वोल्ट मीटर के ही प्रश्न है, क्योंकि सीधे सीधे डायरेक्ट आपके पास सीरीज पैरेलल में जुड़ते हैं, है ना। इसके बाद देखना, यहाँ पर हम धारा की बात करते हैं तो धारा नापने के लिए आपके पास इंस्ट्रूमेंट कौन सा है?
अमीटर, है ना? कौन सा इंस्ट्रूमेंट है? अमीटर। और अमीटर जो है उसको हम कौन से क्रम में जोड़ेंगे? तो जोड़ेंगे श्रेणी क्रम में। तो अभी देखो कितने ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन इस डायग्राम पे पड़े हुए हैं। पहली चीज तो आप देखना, अगर मैं बोलता हूं कि बताइए वोल्टेज की यूनिट क्या है, तो वोल्ट जूल बटा कुलाम या कुलाम प्रति फैराड। अगर मैं बात करता हूं कि आपके पास क्या धारा की यूनिट क्या है, तो आप बोलोगे एम्पियर कुलाम पर सेकंड या बायोट। प्रतिरोध की यूनिट क्या है, तो प्रतिरोध की यूनिट आपके क्या हो जाएगी? ओम। अच्छा, आपके वोल्टेज को कैसे नापते हैं, तो बोले वोल्ट मीटर से नापते हैं। किस क्रम में जोड़ते हैं, बोले समानांतर क्रम में जुड़ा हुआ होता है, है ना। प्रतिरोध का मापन किससे करते हैं, बोले ओम मीटर से करते हैं। अभी आपके क्या हाई रेजिस्टेंस का मापन किससे करते हैं, हाई रेजिस्टेंस या आपके पास इंसुलेशन रेजिस्टेंस मेगर से है, वही रेजिस्टेंस, लेकिन ओम मीटर नहीं लगा रहे हैं हम, क्या लगा रहे हैं आपके पास मेगर। तो अगर आपका सिंपल प्रश्न आता है कि प्रतिरोध का मापन किससे किया जाता है, आप ओम मीटर की तरफ चल जाना। लेकिन प्रतिरोध के आगे एक शब्द जोड़ दिया कि आप बताइए इंसुलेशन रेजिस्टेंस या अति उच्च प्रतिरोधों का मापन किससे किया जाता है, तो फिर ओम मीटर गलत हो जाएगा, आपको जाना पड़ेगा मेगर से करते हैं। धारा मापन के लिए अमीटर का इस्तेमाल किया जाता है और वे परस्पर श्रेणी क्रम में जुड़े हुए होते हैं। ठीक है, तो फटाफट उतार लो यार, अभी बाकी तो।